नमस्कार, कुमार एस्ट्रो साइंस में आपका स्वागत है मेरे एक नए वीडियो के साथ। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कर्क लगन के लिए, cancer एसेंडेंस के लिए 15 जनवरी 2023 से 12 फरवरी 2023 तक के monthlyprediction के विषय में। ये जो monthlyprediction है यह लगन के आधार पर आधारित है, तो आप इसे अपनी लगन राशि के अनुसार ही देखें। आइए सबसे पहले बात करते हैं सूर्य ग्रह के बारे में। सूर्य ग्रह 15 जनवरी 2023 से 12 फरवरी 2023 तक मकर राशि में गोचर कर रहे हैं, आपके सेवेंथ हाउस में गोचर कर रहे हैं और सूर्य आपके लिए आपके सेकंड हाउस के लॉर्ड होकर के आपके सेवेंथ हाउस में गोचर करेंगे और सूर्य यहाँ पर उत्तराषाढ़ा नक्षत्र सूर्य के नक्षत्र में ही गोचर करेंगे। देखिए जो समय रहने वाला है यह समय किसी भी प्रकार से अगर आप कोई पार्टनरशिप करना चाहते हैं, कोई बॉन्ड इत्यादि करना चाहते हैं, कोई बिजनेस पार्टनर इस समय में ज्वाइन कराना चाहते हैं, कोई पार्टनरशिप ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसके लिए उत्तम रहने वाला है। परंतु इस समय में आपके जो पार्टनर हैं, बिजनेस पार्टनर्स हैं, थोड़े से ईगोस्टिक होते हुए देखे जा सकते हैं। उनके अंदर एक ईगो की भावना इस समय में बढ़ती हुई देखी जा सकती है। तो आप इस समय में अच्छी वाणी का प्रयोग करके, वैसे तो आपकी वाणी अच्छी होती ही है, परंतु कुछ अच्छे शब्दों का प्रयोग करके इस समय में अपने कार्यों को आसानी से पूर्ण करा पाएंगे। इसके साथ साथ ये जो समय रहेगा यह समय किसी न किसी प्रकार से पार्टनर, बिजनेस पार्टनर से कुछ धन लाभ की प्राप्ति यहाँ पर होती हुई दिखाई देती है, या उनके साथ इस समय में आप किसी होटल, मॉल, रेस्टोरेंट में इत्यादि में अच्छे स्वादिष्ट भोजन का लाभ यहाँ पर प्राप्त कर पाएंगे। कोई शॉर्ट डिस्टेंस की ट्रैवल भी करने से लाभ आपको प्राप्त हो सकता है। इसके बाद मंगल ग्रह की बात करेंगे। मंगल ग्रह 13 नवंबर 2022 से 11 मार्च 2023 तक वृषभ राशि में गोचर कर रहे हैं। ये आपके इलेवेंथ हाउस में गोचर कर रहे हैं और 13 जनवरी 2023 से ये डायरेक्ट हो जाएंगे। 12 जनवरी तक ये रेट्रो रहेंगे और मंगल ग्रह आपके लिए आपके फिफ्थ और टेंथ हाउस के लॉर्ड होकर के आपके इलेवेंथ हाउस में गोचर कर रहे हैं और मंगल यहाँ पर रोहिणी नक्षत्र चंद्रमा के नक्षत्र में गोचर करेंगे। इस समय अंतराल के अंदर आप अपने कार्य व्यवसाय के से मिलने वाले लाभों को प्राप्त कर पाएंगे। संतान प्राप्ति की इच्छा रखते हैं, संतान प्राप्ति में भी सफलता यहाँ पर आपको मिलती दिखाई देती है। स्टूडेंट हैं, एजुकेशन के अंदर कुछ लाभ उन्हें प्राप्त हो, कुछ नेम फेम मिले, कुछ धन लाभ हो, इस तरह की चीज़ें यहाँ पर प्राप्त होती दिखाई देती हैं। इसके साथ साथ अगर आपका क्रिएशन आदि से रिलेटेड कोई कार्य है तो उनके अंदर भी इस समय में आपको लाभ मिलने की संभावना दिखाई देती है। आपने पिछले समय में जो भी हार्डवर्क किया है, अपने कार्यों के लिए प्रयास किए हैं, उनका पॉजिटिव रिजल्ट यहाँ पर मिलता हुआ दिखाई देता है और ये सब चीज़ें आपको 13 जनवरी 2023 के बाद मिलनी शुरू हो जाएंगी। जैसे जैसे मंगल ग्रह यहाँ पर डायरेक्ट होकर के आगे की तरफ बढ़ेंगे, वैसे वैसे इन सब चीज़ों के अंदर आपको शुभता मिलनी शुरू हो जाएगी। इसके साथ साथ ये जो समय रहेगा ये समय मित्रों से भी आपको हेल्प प्रदान कराने वाला रहेगा। चाचा जी, ताया जी, इन लोगों से भी आपका मिलना हो और उन लोगों से भी कुछ लाभ आप प्राप्त कर पाएँ, ऐसा यहाँ पर प्रतीत होता है। इसके बाद बात करेंगे बुध ग्रह के बारे में। बुध ग्रह 30 दिसंबर 2022 से 6 फरवरी 2023 तक धनु राशि में गोचर कर रहे हैं। बुध ग्रह आपके सिक्स हाउस में गोचर कर रहे हैं, जो कि 17 जनवरी 2023 तक तो रेट्रो रहेंगे और 18 जनवरी 2023 से डायरेक्ट हो जाएंगे। और बुध ग्रह आपके लिए आपके थर्ड और आपके ट्वेल्थ हाउस के लॉर्ड होकर के आपके सिक्स हाउस में गोचर कर रहे हैं। देखिए, ये जो समय रहेगा यह समय आपको शॉर्ट डिस्टेंस की ट्रैवल में परेशानी देने वाला रह सकता है। इस समय में अपनी यात्रा करते हुए अपने कीमती सामान को थोड़ा सा केयरफुल रखें। डॉक्यूमेंटेशन का कार्य है उसे और डॉक्यूमेंट को यात्रा करते समय काफ़ी सेव करके रख कर चलेंगे तो लाभ प्राप्त हो पाएगा। इसके साथ साथ अगर आपका कोई ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के माध्यम से कार्य करते हैं, कोई मेल इत्यादि लिखने का कार्य करते हैं या डाटा इत्यादि का आपका कोई कार्य है, डेटा एंट्री का कार्य है, तो उसमें काफ़ी केयरफुल रहने की आवश्यकता रहेगी। इस समय में कुछ भी ऐसा आप ना कर दें जिससे कि वजह से आपको परेशानी आ जाए। कुछ डेटा आपका मिस हो सकता है या आप किसी गलत डेटा में कुछ और एंट्री कर दें। ख़ासतौर से जो अकाउंट वर्क के, सीए वर्क के लोग हैं, उन्हें इस समय में टैली इत्यादि जो कर, करते हैं या टैली चलाते हैं, जो होता है सॉफ्टवेयर, उसके अंदर एंट्री करने का उनका जो काम होता है उसे काफ़ी केयरफुल होकर के करना चाहिए, अदरवाइज़ यहाँ पर नुकसान होने की संभावना बनती है। इसके साथ साथ ये जो समय रहेगा, ये समय आपके जो नौकर चाकर हैं या सिबलिंग्स हैं, इस समय में आपसे धन की धन की रिक्वायरमेंट कर सकते हैं। आपको उन्हें धन ऋण के तौर पर या हेल्प के तौर पर देना पड़ सकता है, ऐसा यहाँ पर पता चलता है। इस समय में आपका कुछ धन आपके स्पाउस की हेल्थ के लिए भी खर्च होता हुआ दिखाई देता है। कुछ धन इस समय में उनके लिए भी आपको खर्च करना पड़ सकता है। इसके बाद 7 फरवरी 2023 से 26 फरवरी 2023 तक मकर राशि में बुध ग्रह आ जाएंगे। देखिए, बुध का मकर राशि में आना ये आपके लिए अच्छा साइन यहाँ पर बन जाएगा। बुध ग्रह यहाँ पर जैसे ही आएंगे, ये आने के बाद आपको आपके सिबलिंग्स के माध्यम से, आपके पड़ोसियों के माध्यम से कुछ ना कुछ अच्छा नेम फेम, अच्छा धन लाभ यहाँ पर प्रदान कराते हुए दिखाई देते हैं। इसके साथ साथ अगर आपका सॉफ्टवेयर इत्यादि से रिलेटेड कोई कार्य है या किसी प्रकार से IT से रिलेटेड आप कोई कार्य करते हैं या डॉक्यूमेंटेशन का आपका कोई कार्य होता है तो उसके अंदर आपको यहाँ पर लाभ मिलने की संभावना दिखाई देती है। इसके साथ साथ ये जो समय रहेगा, यह समय आपको आपके पार्टनर के साथ, लाइफ पार्टनर के साथ डॉक्यूमेंटेशन का कार्य अच्छी प्रकार से पूर्ण करा करके लाभ प्रदान कराने वाला रहेगा। इस समय में शॉर्ट डिस्टेंस की ट्रैवल करके भी आप लाभ प्राप्त कर पाएंगे। समय आपके लिए लाभदायी रहेगा। और अगर आप फॉरेन जाना चाहते हैं तो अपने पार्टनर के साथ या लाइफ पार्टनर के साथ इस समय में फॉरेन जा सकते हैं, इसके लिए प्रयास कर सकते हैं। समय आपके लिए फेवरेबल रहेगा। इसके बाद में बात करेंगे देवगुरु बृहस्पति के बारे में। देवगुरु बृहस्पति 12 अप्रैल 2022 से 21 अप्रैल 2023 तक मीन राशि में गोचर कर रहे हैं और ये आपके नाइन्थ हाउस में गोचर कर रहे हैं। और देवगुरु बृहस्पति आपके उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र शनि के नक्षत्र में यहाँ गोचर कर रहे हैं। और देवगुरु बृहस्पति आपके लिए आपके सिक्स और नाइन्थ हाउस के लॉर्ड होकर के आपके नाइन्थ हाउस में गोचर कर रहे हैं। देखिए, देवगुरु बृहस्पति का यहाँ पर गोचर ये आपको काफ़ी रिलीजियस बनाएगा।
परंतु जैसे कि ये शनि के नक्षत्र में गोचर कर रहे हैं तो उन कार्यों के अंदर ऑब्स्टेकल भी डालेगा। अगर आप फॉरेन जाना चाहते हैं, हायर एजुकेशन प्राप्त करना चाहते हैं, अब्रोड जाना चाहते हैं तो उनके लिए, या कोई ऋण लेना चाहते हैं तो उसके लिए ये थोड़ा सा भागदौड़ कराएगा, परिश्रम कराएगा, हार्डवर्क करा करके आपका कार्यों को पूर्ण कराता हुआ दिखाई देता है। इसके साथ साथ देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि की अगर बात की जाए तो एक दो तीन चार पाँच जब आपके फर्स्ट हाउस में पड़ती है तो ये आपको काफ़ी रिलीजियस बनाएगा, आपको धन लाभ ये प्रदान करा सकता है। इसके साथ साथ इस समय में आप अगर फॉरेन जाना चाहते हैं या कोई टूर ट्रैवल करना चाहते हैं उसका लाभ ये आपको प्रदान करा देगा। इसके साथ साथ अगर आप इसकी सातवीं दृष्टि की अगर बात करें तो ये आपको आपके सिबलिंग्स के माध्यम से, आपके पड़ोसियों के माध्यम से भी कुछ लाभ दिला सकता है और ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के माध्यम से आपको कुछ धन लाभ दिलाने की कोशिश यहाँ पर कर सकता है, कुछ धन लाभ भी आपको प्रदान करा सकता है। इसके बाद देवगुरु बृहस्पति की नाइन्थ एस्पेक्ट जब आपके फिफ्थ हाउस में पड़ती है तो अगर आप संतान को कंसीव कराना चाहते हैं तो संतान कंसीव कराने के लिए समय उत्तम रहने वाला है। इसके साथ साथ जो स्टूडेंट हैं इस समय में एजुकेशन के अंदर अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे, उनकी एजुकेशन अच्छी चलेगी और एजुकेशन के माध्यम से उन्हें कुछ नेम फेम धन लाभ प्राप्त होता हुआ यहाँ पर दिखाई देता है। इसके बाद बात करेंगे शुक्र ग्रह के बारे में। शुक्र ग्रह उनतीस दिसंबर 2022 से 21 जनवरी 2023 तक मकर राशि में गोचर कर रहे हैं। ये आपके सेवेंथ हाउस में गोचर कर रहे हैं और शुक्र ग्रह यहाँ पर श्रवण नक्षत्र चंद्रमा के नक्षत्र में गोचर कर रहे हैं और शुक्र ग्रह आपके लिए आपके फोर्थ और आपके सेवेंथ हाउस के फोर्थ और इलेवेंथ हाउस के लॉर्ड होकर के सेवेंथ हाउस में गोचर कर रहे हैं। ये जो समय रहेगा यह समय आप अपने घर परिवार के साथ अच्छे व्हीकल का सुख प्राप्त कर पाएंगे, माता पिता का सुख इस समय प्राप्त होना, अच्छे जीवन साथी का सुख प्राप्त होना, अच्छे वैवाहिक जीवन का सुख आप प्राप्त कर पाएँ। इस समय में कई प्रकार से धनों धन का संचय करना, कई प्रकार से धन के सोर्सेज प्राप्त होना, धन संचय करना, कुछ आरडी एफडी इंश्योरेंस पॉलिसी में निवेश कर पाना, मित्रों का अच्छा सुख होना, इन सब चीज़ों का लाभ भी आप प्राप्त कर पाएंगे। नेम फेम आपका बढ़ता हुआ रहेगा। इसके बाद 22 जनवरी 2023 से 14 फरवरी 2023 तक शुक्र ग्रह कुंभ राशि में चले जाएंगे। देखिए शुक्र का कुंभ राशि में आना, ये जो शुक्र जैसे ही आपके एट्थ हाउस में आ जाएंगे तो ये जो समय रहेगा ये समय विशेष तौर से आपको अपने गुप्तांग के लिए थोड़ा सा केयरफुल रहने के लिए बोलूँगा। इस समय में आपको अगर आपका कोई पैतृक संपत्ति से रिलेटेड कार्य पेंडिंग है, ज़मीन जायदाद से रिलेटेड कोई कार्य पेंडिंग है तो उसके अंदर तो यहाँ पर लाभ दिलाता हुआ दे, दिखाई दिखाई देगा। इसके साथ साथ स्पाउस के परिवार वालों से रिलेटेड भी अगर कोई कार्य, धन से रिलेटेड कोई कार्य या वार्षिक संपत्ति से रिलेटेड कोई कार्य पेंडिंग है तो वहाँ पर आपको ये लाभ दिला देगा। परंतु इस समय में विशेष तौर से आपको अपने गुप्तांग के लिए केयरफुल रहना चाहिए, उनमें किसी प्रकार से कोई डिजीज़ होने की संभावना यहाँ पर दिखाई देती है। इसके बाद बात करेंगे शनि ग्रह के बारे में। शनि ग्रह 17 जनवरी 2023 से 29 मार्च 2025 तक कुंभ राशि में गोचर कर रहे हैं। शनि ग्रह आपके एट्थ हाउस में गोचर कर रहे हैं और शनि ग्रह यहाँ पर 5 फरवरी 2023 से 13 मार्च 2023 तक 36 दिन के लिए अप्रोक्सीमेटली 36 डे के लिए कंबस्ट हो जाएंगे और शनि ग्रह आपके धनिष्ठा नक्षत्र मंगल के नक्षत्र में यहाँ पर गोचर कर रहे हैं और मंगल आपके इलेवेंथ हाउस में गोचर कर रहे हैं। देखिए ये जो समय रहेगा ये समय विशेष तौर से जो साइंटिस्ट वर्क के लोग हैं या जो एथलेटिक्स हैं या सोल्जर्स हैं या जो प्लानिंग करते हैं उनके लिए उत्तम रहने वाला है। अगर आप पीएचडी इत्यादि कर रहे हैं तो उसके लिए ये समय आपके लिए उत्तम रहने वाला है। इन सब चीज़ों में आपको ये लाभ प्रदान करा देगा। इसके साथ साथ अगर आप कोई चल अचल संपत्ति प्राप्त होने वाली थी उसका लाभ ये आपको प्रदान कराता हुआ दिखाई देता है। इस समय में आपको रिसर्च इत्यादि के ऊपर कार्य करके लाभ प्राप्त कर पाएंगे। और अगर आप किसान भाई हैं इस समय में फसलों के अच्छे दाम मिलना, इसके साथ साथ अच्छे दाम मिलने के साथ साथ नई फसल लगा करके नई फसल का आप इन्वेंशन करके या नई कुछ इसमें प्लानिंग करके आप लाभ यहाँ पर प्राप्त कर पाएंगे। इसके बाद बात करेंगे राहु ग्रह के बारे में। राहु ग्रह 12 अप्रैल 2022 से 30 अक्टूबर 2023 तक मेष राशि में गोचर कर रहे हैं और राहु ग्रह भरणी नक्षत्र में गोचर कर रहे हैं और राहु ग्रह आपके टेंथ हाउस में गोचर कर रहे हैं। देखिए राहु का यहाँ पर गोचर ये आपको सभी प्रकार से किसी भी स्ट्रेटेजी को अपना करके साम दाम दंड भेद की सभी क्रियाओं को अपना करके आप अपने कार्य को पूर्ण कराने का प्रयास करेंगे। विशेष तौर से यहाँ पर अगर आप अपोजिट सेक्स वाले व्यक्ति से कोई काम निकालना चाहते हैं तो वो आप आसानी से निकाल पाएंगे, उसमें आपको सफलता मिलती दिखाई देगी। इस समय में आपको एक लीडर की तरीके से यहाँ पर देखा जा सकता है, एक नेता की तरीके से आपकी यहाँ पर छवि उभर के, के आ सकती है। लोग आपसे एडवाइस लेकर के कार्य करना पसंद करेंगे। और इस समय में अगर आप कोई मार्केटिंग इत्यादि से रिलेटेड कार्य करते हैं तो उसके अंदर टीम को हैंडल करने का कार्य आपको मिल सकता है। बहुत बड़ी टीम या बहुत बड़े समुदाय को आप अपने साथ लेकर के कार्य करके लाभ प्राप्त कर पाएंगे। समय उत्तम रहने वाला है। अपने कार्य व्यवसाय में आपको सही प्रकार से यहाँ पर आप माया करके, जिसे कहते हैं सच झूठ बोल करके अपने कार्य को पूर्ण करा देंगे। ये कराने के लिए आपको लाभदायी रहेगा और लाभ भी प्राप्त प्रदान करेगा। इसके बाद बात करें केतु ग्रह की। केतु ग्रह 12 अप्रैल 2022 से 30 अक्टूबर 2023 तक तुला राशि में गोचर कर रहे हैं और केतु ग्रह आपके यहाँ पर स्वाति नक्षत्र राहु के नक्षत्र में गोचर कर रहे हैं और राहु आपके टेंथ हाउस में है। देखिए घर परिवार की अगर बात की जाए तो घर परिवार के अंदर कुछ ना कुछ धार्मिक आयोजन होना, व्हीकल इत्यादि की बढ़ोतरी होना, पेट्स इत्यादि से प्यार मिलना, उनके साथ एक लगाव जैसी स्थिति होना और कार्य व्यवसाय में तरक्की होना, घर परिवार का सुख मिलना, इन सब चीज़ों को आप देख पाएंगे। परंतु थोड़ा थोड़ा यहाँ पर जो राहु ग्रह की नक्षत्र में केतु ग्रह गोचर कर रहे हैं तो ये कहीं ना कहीं सामान को इधर उधर करना, घर के अंदर सामान सही जगह पर ना मिलना, चीज़ों का तितर बितर रहना, इस तरह की चीज़ों को आप देख पाएंगे। तो उन सब चीज़ों से बचने का प्रयास करें तो लाभ प्राप्त कर पाएंगे। अब बात करेंगे मून के ट्रांजिट के विषय में तो 15-16 जनवरी का जो समय रहेगा, ये जो समय रहने वाला है, ये समय घर परिवार के साथ अच्छा आनंददायी समय व्यतीत कराने वाला रहेगा। अच्छे व्हीकल का सुख का प्राप्त कर पाएंगे। 17-18 जनवरी का समय, ये जो समय रहेगा ये समय आपको धन देने वाला रहेगा। इसके साथ साथ आप संतान कंसीव कराना चाहते हैं तो उसके लिए समय उत्तम रहेगा और स्टूडेंट हैं तो एजुकेशन में अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे। कोई प्रमोशन इत्यादि कराना चाहते हैं तो बात कर सकते हैं, लाभदायी रहेगा। 19-20 जनवरी का समय, ये समय आपको केयरफुल रहने के लिए बोलूँगा। इस समय में आपका कुछ धन आपके मैटरनल अंकल आंटी से मिलने के लिए खर्च हो सकता है या उन्हें किसी प्रकार की कोई परेशानी यहाँ पर हो सकती है। इस समय में शत्रु भी आपके लिए कुछ प्लानिंग कर सकते हैं, उसके लिए केयरफुल रहा जाए। इसके बाद 21-22 जनवरी अगर है तो अच्छा, 21-22 जनवरी का जो समय रहने वाला है, ये जो समय रहेगा इस समय अपने partner, business partner, life partner के साथ एक आनंददायी समय, एक आनंददायी ट्रिप, टूर, ट्रैवल इत्यादि का सुख देने वाला रहेगा। इसके बाद 23-24 जनवरी का समय, 23-24 जनवरी का समय, ये समय आपको विशेष तौर से अपने प्रॉपर्टी इत्यादि कार्यों को निपटाने के लिए रहेगा और अगर आपकी हेल्थ किसी प्रकार से ख़राब है तो उसके लिए थोड़ा केयरफुल रहें तो लाभदायी रहेगा। इसके बाद में 25-26 जनवरी का समय, ये जो समय रहेगा इस समय आपके लिए अति उत्तम रहने वाला है। इस समय में आप लॉन्ग डिस्टेंस की कोई ट्रैवल करें, धार्मिक ट्रैवल करें और इसके साथ साथ धन का आपके पास आवागमन हो, आपका नेम फेम बढ़े और अगर आपकी एज ज़्यादा है तो इस समय में आप अपने ग्रैंडसन ग्रैंड डॉटर के साथ एक अच्छा समय व्यतीत कर पाएंगे। इसके बाद सब सत्ताईस अट्ठाईस जनवरी का समय, सत्ताईस अट्ठाईस जनवरी का समय, ये जो समय रहेगा ये अपने कार्य व्यवसाय के लिए थोड़ा सा केयरफुल रहने के लिए बोलूँगा। इस समय में कोई भी एक्सपेंशन ना करें, कोई भी प्रमोशन इत्यादि की बात ना करें। इस समय में विशेष तौर से कोई विशेष मीटिंग अगर ऑफिस में है तो उसमें जाने से बचना चाहिए। कुछ भी बहाना लगाएं बच जाएंगे, क्योंकि बहाने तो इस समय में आप काफ़ी बना पाएंगे। बचने का प्रयास करें, इस समय में बॉस से थोड़ी दूरी बनाकर रखने का प्रयास करें, अदरवाइज काम किसी के लिए निकाल के रखा तो वो काम आपको करना पड़ सकता है, तो थोड़ा सा बचकर रहें, लाभ प्राप्त कर पाएंगे। इसके बाद उनतीस, तीस, इकतीस, तो यहाँ पर तीस इकतीस जनवरी का जो समय रहेगा ये समय आपके धन के अंदर वृद्धि कराने वाला रहेगा और आप इस समय में कोई आरडी, एफडी, इंश्योरेंस पॉलिसी के अंदर लेकर के लाभ प्राप्त कर पाएंगे या कुछ चेंजिंग करेंगे। अपने मित्रों का सुख आप प्राप्त कर पाएंगे। कोई प्रॉपर्टी इत्यादि परचेज करना चाहते हैं उसे देखने का, परचेज करने का अवसर आपको प्राप्त होता दिखाई देता है। इसके बाद एक दो फरवरी का समय, एक दो फरवरी का समय, ये समय आप इस समय में आप अपने धन को किसी न किसी प्रकार से किसी रिलीजियस कार्य के ऊपर, दान धर्म, दान पुण्य इत्यादि के ऊपर खर्च करेंगे। इस समय में थोड़ा सा धन आपका आपके स्पाउस की हेल्थ के लिए या अपने कुटुंब के किसी सदस्य की हेल्थ के लिए खर्च होता हुआ दिखाई देता है, इसके लिए केयरफुल रहा जाए। इसके बाद तीन चार पाँच फरवरी का समय, ये समय आपके लिए उत्तम रहने वाला है। इस समय में आप काफ़ी आनंदित रहेंगे। आप इस समय में अपने आप के अपने लिए समय निकालेंगे, अपने आप अपने लिए कुछ धन खर्च करेंगे, अपने ड्रेसिंग सेंस इत्यादि के ऊपर आप खर्च करेंगे, हेयर स्टाइल इत्यादि के ऊपर भी खर्च कर सकते हैं। मन काफ़ी प्रसन्न रहेगा, काफ़ी प्रसन्नता का अनुभव इस समय में आपको प्राप्त होता दिखाई देता है। इसके बाद छः सात फरवरी का समय, ये जो समय रहेगा ये समय अच्छे स्वादिष्ट भोजन का लाभ देने वाला, अच्छे परिवार का सुख देने वाला, सिंगिंग इत्यादि का आनंद इस समय में आप प्राप्त कर पाएंगे, लाभदायी रहेगा। इसके बाद आठ नौ दस फरवरी का समय, ये समय आपको धन देने वाला रहेगा। इस समय में आप अपने पड़ोसियों के साथ, अपने सिबलिंग्स के साथ एक आनंददायी समय व्यतीत करेंगे। ये समय आपको शॉर्ट डिस्टेंस के ट्रैवल भी दे सकता है। इसके साथ साथ अगर आप राइटिंग इत्यादि का कोई कार्य करते हैं तो इस समय में उस कार्य को पूर्ण करके लाभ प्राप्त कर पाएंगे। इसके बाद ग्यारह बारह फरवरी का समय, ये जो समय रहेगा, ये समय जैसे कि मैंने बताया था कि घर का सामान उथल पुथल रहना, इस तरह की स्थिति होगी, परंतु कुछ ना कुछ रिलीजियस कार्य आपके घर में होता हुआ या मांगलिक कार्य इस समय में होता हुआ देखा जा सकता है। तो ये था कर्क लगन के लिए, cancer एसेंडेंट्स के लिए monthlyprediction. अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो आप मेरे इस वीडियो को लाइक करें और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और मेरे इस वीडियो को प्रेमपूर्वक देखने के लिए, मेरे चैनल पर प्रेमपूर्वक बने रहने के लिए आपका प्रेमपूर्वक धन्यवाद। नमस्कार।